इस बार ये कैसे हो गया, हमारा बिल कैसे ज़्यादा आ गया और इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर का बिल हमसे कम कैसे आ गया, ठीक है। तो आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वीडियो आपको एंड तक देखना पड़ेगा। आज का वीडियो plaster के ऊपर डिपेंड है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो मैंने इस तरह से एक छोटा मॉडल बना के रखा है आपको समझ आने के लिए, ठीक है। ये पूरा plaster किया हुआ है, ठीक है। जब भी आप मेजरमेंट लोगे तब एक बात का ध्यान आपको ज़रूर रखना है, एक तो आप डायरेक्शन में मेजरमेंट ले या फिर वन टू थ्री सिस्टमेटिक बना के आप मेजरमेंट लिख के रखिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे वेस्ट, नॉर्थ और पीछे की साइड वेस्ट, साउथ, ईस्ट ऐसे बना के रखा है, ठीक। तो हम वेस्ट के साइड से शुरू करेंगे, मेजरमेंट कैसे लेना है। तो मेजरमेंट हम कैसे लेंगे, सिंपली ये कॉर्नर से लेके ये कॉर्नर तक कितना है, 11 फीट 10 इंच है, ठीक है। अब नीचे से कितना है, 10 फीट है, ठीक है। अब सबसे सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि विंडो जब आएगा तब हम क्या करेंगे। मैं तो ऑलवेज आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप सीधा मेजरमेंट लीजिए, horizontal by vertical. Window reduction के बारे में आप सोचना छोड़ दीजिए। क्यों ऐसी क्यों, ये जो अंदर का plaster किया गया है, ये अंदर का देख रहे हैं, ये ये अंदर का, ये डाउन का, ये लेफ्ट का, ये राइट का, ठीक है, और ये ऊपर का, यहाँ पर भी plaster किया गया है, इसका भी मेजरमेंट आपको लेना पड़ेगा। उसके बाद क्या है, ये जो शार्प एजेस जो बनाया गया है, ठीक है, ये देखिए यहाँ पे नीचे, ऊपर और इस साइड भी, उसका भी आपको रनिंग फीट में एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ेगा। ये अंदर की साइड से हो गया इंटरनल, अब ये एक्सटर्नल भी आपको सेम ही करना पड़ेगा, बस आपको ये रनिंग फीट में पूरा देना पड़ेगा, ये नीचे का फिर से आपको नहीं देना है, ठीक है, ये साइड, क्योंकि एक बार हमने अंदर से लिया गया है। बस आपको ये बाहर का जो एजेस बनाया है, शार्प एजेस, इसको नातरा भी बोलते हैं, ये जो बनाया गया है, ठीक है, उसका आपको अंदर से और बाहर से आपको रेट अलग से देना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर भी आपको समझ आने के लिए मैं मेजरमेंट कैसे लेंगे, ठीक है, रिडक्शन का मेजरमेंट हम कैसे लेते हैं वो मैं आपको सिखाता हूँ, ठीक है। ये तो हमें समझ आ गया कि हॉरिजॉन्टल बाय वर्टिकल हमने मेजरमेंट लिया। अब रिडक्शन का मेजरमेंट कैसे लेंगे हम, यहाँ से यहाँ तक कितना है, सात फीट, ठीक है, और नीचे से ऊपर कितना है, चार फीट, तो सात इंटू चार, ठीक है, कितना आएगा वो रिडक्शन होगा पूरे दीवार में से, ठीक है। अब अंदर का मेजरमेंट, ये जो plaster किया है, ये जो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और ऊपर, ठीक है, उसका मेजरमेंट हम कैसे लेंगे, ये देखिए, ये कितना है, चार फीट, ये कितना है, सात फीट, ये कितना है, चार फीट, और ये कितना है, सात फीट। तो सबको हम ऐड करेंगे, ठीक है, इंटू ये कितना है, डेप्थ कितना है इसका, नौ इंच है, इंटू नौ इंच करेंगे तो जितना आएगा ये plaster क्या है इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक है, ये रिडक्शन में ऐड नहीं होगा, ये plaster में ऐड होगा। उसके बाद हम मेजरमेंट कैसे लेंगे शार्प एजिस का, मतलब ये नातरा का मेजरमेंट हम कैसे लेंगे, तो क्या करेंगे, इसका रनिंग फीट में होता है, तो कितना आएगा, चार फीट प्लस सात फीट प्लस चार फीट प्लस सात फीट, ठीक है। ये इतना जो आएगा उसको हम डबल करेंगे। डबल क्यों करेंगे हम? क्योंकि पीछे के साइड में भी सेम ही ऐसा है, ठीक है। पीछे की साइड में भी यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है, ये देखिए, ठीक है, अंदर बनाया और बाहर भी बनाया है, अंदर से एक बार हमने लिया है, ठीक है। ये हो गया वेस्ट साइड का मेजरमेंट, विंडो का मेजरमेंट। अब नॉर्थ का मेजरमेंट हम करेंगे, ठीक है, और इंटरनल में करेंगे। अब ये सब इंटरनल का मेजरमेंट चल रहा है हमारा, अब नॉर्थ का मेजरमेंट करेंगे। ये कितना है? 19 फीट 10 इंच है, ठीक है। ये कितना है? 10 फीट है, तो 19 फीट 10 इंच बाय 10 फीट। अब ईस्ट साइड में, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक कितना है? 11 फीट 10 इंच है और हाइट कितना है? 10 फीट है, ठीक है। ये हो गया हमारा इंटरनल मेजरमेंट, ठीक है। इंटरनल का हमारा ये मेजरमेंट हो गया अंदर का, ठीक है। अब एक्सटर्नल मेजरमेंट आप कैसे लेंगे? सिंपल है, यहाँ से यहाँ तक कितना है? 12 फीट और पूरा नीचे से ग्राउंड से कितना है? 13 फीट, ठीक है। अब साउथ का, ठीक है, साउथ का कैसे लेंगे? सेम, यहाँ से यहाँ तक 20 फीट 9 इंच बाय ऊपर कितना है? 13 फीट, ठीक है। अब ईस्ट साइड का मेजरमेंट, यहाँ से पूरा यहाँ तक 12 फीट और नीचे से ऊपर तक 13 फीट। अब क्या करेंगे हम, ये रिडक्शन करेंगे, विंडो रिडक्शन करेंगे हम, ठीक है। विंडो कैसे रिडक्शन करेंगे? सात फीट बाय सात फीट इंटू चार फीट, ठीक है। ये विंडो रिडक्शन हो गया। इस बार हमने ये अंदर का मेजरमेंट जो किया है, अंदर का विंडो फ्रेम के लिए जो plaster किया है, उसका मेजरमेंट हमने नहीं लिया, क्योंकि इंटरनल मेजरमेंट लेते वक्त हमने इसमें ऐड किया था। और हमने एजिस का, मतलब ये ये जो एजिस है इसका भी मेजरमेंट हमने नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि इंटरनल मेजरमेंट करते वक्त इंटू टू उसको हमने किया था। उसके बाद ये सामने का हमने जो कहाँ पे ये फ्लोर तक ही मेजरमेंट किया था हमने। अब हम नीचे का स्टेप्स का, स्टेप्स और ये ये यहाँ से कितना है? बीस फीट नौ इंच, ठीक है, बाय तीन फीट है, ठीक है। तो हमने ये क्यों छोड़ा हमने? देखिए चार या पाँच स्टेप्स है तो आपको ऐसे डायरेक्ट मेजरमेंट हम ले सकते हैं, ठीक है। कुछ ज़्यादा measurements है, जैसे कि स्टेयरकेस में होता है बारह फीट, बारह स्टेप्स होते हैं, नौ स्टेप्स होते हैं, सात स्टेप्स होते हैं, तब आपको ये मेजरमेंट लेना है। तो अब हमने जो नोट डाउन किया है पूरा, उसका मेजरमेंट हम देखते हैं, ठीक है। तो ये देखिए, सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि hundred square feet equal to एक ब्रास होता है और बारह इंच मतलब एक फीट होता है, ठीक है। तो हमने ये सिस्टमेटिक, पूरा सिस्टमेटिक लिखा है कि इंटरनल plaster, एक्सटर्नल plaster, ठीक है, west side window, west side जो हमारे विंडो साइड था, ठीक है, वेस्ट साइड हमने जो लिखा है विंडो साइड, यानी कि ये देखिए ये देखिए, ये विंडो साइड ऐसे मेंशन किया है हमने, साउथ साइड ईस्ट साइड। तो हमारा मेजरमेंट कितना था, ग्यारह फीट दस इंच इंटू टेन फीट, ठीक है। ये हमारा मेजरमेंट आ गया, कितना है ये, one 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 square feet आ गया हमारा, ठीक है। तो मेजरमेंट ऑलवेज स्क्वायर फीट में होता है, ठीक। इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर का बिल कम कैसे आ रहा है, हमारा कैसे ज़्यादा आ रहा है, तो आपको ये समझना है कि ये दस इंच जो है, अब तक हमने क्या सीखा है कि जो इंच में होता है वो फीट में करके लेना चाहिए, क्योंकि एक फीट में और एक इंच में मेजरमेंट कभी भी नहीं होता है। एक तो आपको एक तो आपको फीट में करना चाहिए या फिर इंच में करना चाहिए। तो हम क्या कर रहे थे, तब हम क्या कर रहे थे कि इंच जो है उसको ट्वेल्व से डिवाइड कर रहे थे, ठीक है। तो उसको डिवाइड ट्वेल्व से डिवाइड करने के बाद उसको फीट बना रहे थे, क्योंकि दोनों फीट का मेजरमेंट हो जाएगा इसलिए। अब यहाँ पे सीखने वाली बात ये, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि जब भी दस, ग्यारह या बारह इंच का बात आता है तब आपको मेजरमेंट आपको राउंड ऑफ करना है। राउंड ऑफ करना है मतलब क्या करना है, आपको ये ग्यारह फीट दस इंच है ना, उसको सीधा बारह करके लेना है आपको, ठीक है। आपको ये ऐसे कन्वर्ट नहीं करना है इसको। ये देखिए, अगर हमने कन्वर्ट किया तो इसका इफेक्ट क्या हो रहा है कि हमारा मेजरमेंट ज़्यादा आ रहा है। देखो यहाँ पे अगर आप कन्वर्ट करोगे तो मेजरमेंट इसका ज़्यादा आएगा, ठीक है। नाइनटीन, ये देखिए हमारा साउथ साइड का मेजरमेंट भी सेम है, नाइनटीन फीट दस इंच है, ठीक है। इंजीनियर कॉन्ट्रैक्टर कैसे करते हैं, जो मेजरमेंट होता है उसको डायरेक्टली करते हैं और मेजरमेंट लिख देते हैं। हमने इसको कन्वर्ट किया, दस इंच को इंच को हमने फीट में कन्वर्ट किया, तो फीट में कन्वर्ट करने के बाद हमारा मेजरमेंट ज़्यादा आ गया, ठीक है। वन नाइन वन फीट आ रहा है इंजीनियर का और हमारा वन नाइन्टी एट फीट तीन इंच आ रहा है हमारा, तो ये ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखेंगे, देखिए बारह फीट तेरह, बारह फीट इंटू तेरह फीट, ये वन फाइव सिक्स फीट आ रहा है, हमारा भी उतना ही आ रहा है, ठीक है। ये इंजीनियर का इतना आ रहा है और हमारा भी इतना ही आ रहा है, ठीक है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब साउथ साइड जो हमने किया था, ठीक है, एक्सटर्नल साउथ साइड जो हमने किया था बीस फीट बाय नौ इंच इंटू तेरह फीट, उसका मेजरमेंट डायरेक्ट क्या करते हैं इंजीनियर लोग, डायरेक्ट लिखते हैं कितना, two hundred seventy one feet by seven inch, ठीक है। इसको हमने कन्वर्ट किया, हमारा कितना आ रहा है, two hundred sixty nine feet seven inch आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कैसे फ़र्क आ गया, क्योंकि ये देखिए जब तक नौ नौ इंच तक चल रहा है, बीस फीट नौ इंच, जब तक नौ इंच तक चल रहा है हमें कन्वर्ट करना है। दस, ग्यारह, बारह ये जो मेजरमेंट आते हैं उसको हमें कन्वर्ट नहीं करना है, ठीक है। हमने कन्वर्ट किया और मेजरमेंट में फ़र्क आ गया, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमें कन्वर्ट कहाँ से करना है और कहाँ तक करना है ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखिए इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर का बिल और ये देखिए हमारा बिल, हमारा बिल इस बार ज़्यादा आ रहा है, इंजीनियर और कॉन्ट्रैक्टर का बिल कम आ रहा है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे। Thanks for watching my video.